ठीक है, स्टार्ट करते हैं। मेरी आवाज आ रही है निकिता?
Yes sir.
ठीक है, तो देखो हमने लास्ट Lecture में पढ़ा था क्लीवेज कि कैसे ब्लास्टोसिस्ट बनता है और इम्प्लांटेशन हमने पढ़ा था कि कैसे इम्प्लांटेशन होता है। आज हम गैस्ट्रुलेशन पढ़ रहे हैं और कैसे बेबी बनता है, नाइन मंथ के पीरियड में क्या क्या चेंजेस आते हैं, प्लासेंटा क्या होता है, राइट, प्लासेंटा का क्या फंक्शन है, ओके, वो सब के बारे में हम डिटेल में करेंगे।
Yes sir.
तो स्टार्ट करते हैं हमारा टॉपिक, कंटिन्यू करते हैं यहाँ से। सो इम्प्लांटेशन तो मैंने तुम्हें बता दिया था कि वो सेवेंथ डे पर इम्प्लांटेशन होता है। अब इम्प्लांटेशन के बाद होता क्या है कि वो जो 64 सेल का ब्लास्टोसिस्ट था, जैसे कि यहाँ पे अगर मैं बनाऊं, ये देखिए थोड़ा, ये देखिए, ये 64 सेल का ब्लास्टोसिस्ट था और बाहर की तरफ सेल्स थे, ये देखिए ये बाहर वाले सेल्स हैं जिनको हम ट्रोफोब्लास्ट बोलते थे,
Yes sir.
ठीक है, ये सारे के सारे सेल्स ट्रोफोब्लास्ट थे और अंदर वाले सेल्स ये थे, ठीक है, ये अंदर वाले सेल्स हैं, ठीक है। अब आगे देखिए क्या होता है, ये अंदर वाले जो सेल्स थे उनको हम इनर सेल मास कहते हैं। तो पहले आगे जाके ये इनर सेल मास दो टाइप के सेल में डिफरेंशिएट होते हैं। ये अभी भी बाहर का ही सेल है जिसे हम अभी भी ट्रोफोब्लास्ट कह रहे हैं, बाहर वाला सेल, और अंदर वाला सेल पहले दो लेयर में डिवाइड होगा। पहले सेल के दो लेयर बनेंगे, तो एक जो सेल का लेयर बनेगा वो थोड़ा सा लंबा होगा, कॉलमनार वाला सेल होगा, ठीक है, और इसके नीचे वाला सेल मैं बना रहा हूं, पर वो मैं अलग कलर यूज करूंगा, वो थोड़ा सा क्यूबॉइडल होगा, तो पहले तुमको सेल के दो लेयर मिलेंगे। ये अंदर वाला सेल था, इसे मैं क्या बोल रहा हूँ, इनर सेल मास। सिर्फ फोकस इसी पे करो। ये अंदर वाला सेल था, इसे हम इनर सेल मास कहते हैं, ठीक है। फुल फॉर्म लिख दे रहा हूं, इनर सेल मास। ये आगे जाके दो लेयर में पहले डिफरेंशिएट होता है। तो जो दो लेयर बनते हैं, ठीक है, तो इसको मैं बोलूंगा, ये दोनों भी लेयर को मैं बोलूंगा बायलैमिनर डिस्क, इसे मैं कहूंगा बायलैमिनर डिस्क, ठीक है। अब इस बायलैमिनर डिस्क के अंदर जो ऊपर वाली लेयर है, ठीक है, ये ऊपर वाली लेयर है, इस लेयर को मैं कहूंगा एपीब्लास्ट, इसे मैं एपीब्लास्ट कहूंगा, जो कि कॉलम लाइक सेल्स है, थोड़े लंबे लंबे सेल्स है। और जो नीचे वाली सेल्स है, ये नीचे वाली सेल्स को मैं कहूंगा हाइपोब्लास्ट, ठीक है, याद रखना ये चीज। ये जो पहले मतलब ये हुआ कि इनर सेल मास जो था वो पहले दो लेयर में डिफरेंशिएट हुआ, पहले दो लेयर बना। इनर सेल मास से पहले कितने लेयर बने, दो लेयर बने। तो यही इनर सेल मास से पहले जो दो लेयर बने, इन दोनों भी को बोलेंगे बायलैमिनर। बायलैमिनर मतलब टू, दो डिस्क बनी। तो जो ऊपर वाली सेल्स थी वो लॉन्ग एंड टॉल थी, उसको हम लोग कॉलमनार एपिथेलियम बोलते हैं, मतलब लॉन्ग एंड टॉल वाली सेल्स थी। और जो नीचे वाली सेल्स थी वो क्यूबॉइडल शेप थी, क्यूब शेप थी, थोड़ी छोटी थी, उसको हम हाइपोब्लास्ट बोलते हैं। आगे देखते हैं, आगे बना रहा हूं मैं। अब आगे क्या हो रहा है कि मैं ट्रोफोब्लास्ट जो है यहाँ पे, हमारा मेन फोकस अभी ट्रोफोब्लास्ट पे नहीं है, मैं इसके सिर्फ व्हाइट कलर का बना दूंगा। तो ये जो रेड वाली सेल है, अब ये रेड वाली सेल जो है वो पूरी स्कैटर्ड हो जाएगी। ये देखिए, ये एपीब्लास्ट वाला जो सेल है ये पूरा स्कैटर्ड हो गया है, ठीक है, पूरा उसने ऐसे कवर कर लिया। मतलब यहां से एक एपीब्लास्ट गया, ये एपीब्लास्ट एक यहां से ग्रो हो रहा है और एक यहां से ऐसा ग्रो हो रहा है, और ग्रो कुछ इस प्रकार से हुए कि ये पूरा आगे जाके कवर कर ले रहे हैं, ठीक है। और ये मैं न्यूक्लियस एक बार बना दे रहा हूं। ये लेयर बनी, ये जो लेयर बनी ना, इस लेयर को हम कहते हैं एमनियन। ये लेयर को मैं क्या कहूंगा, एमनियन।
ये लेयर एमनियन है और इसके अंदर कैविटी है। ये कैविटी को मैं कहूँगा एमनियोटिक कैविटी, ठीक है। वैसे ही ब्लू कलर की जो लेयर है वो भी फैलेगी, मतलब ये जो ब्लू कलर वाली फैल है, सेल है, ये वाली, ये भी यहाँ पे और यहाँ से ऐसे बढ़ेगी आगे, तो ये आगे जाके मुझे ऐसे दिखेगा। ये ब्लू कलर वाली सेल की लेयर दिख रही है, ठीक है। अब ये जो अंदर कैविटी है, ये कैविटी अंदर जो है, ये एक्चुअली योक सैक है, योक सैक, योक सैक है ये, इसको योक सैक कहते हैं, ठीक है। आगे बना रहा हूँ मैं भी, कुछ नहीं हुआ है। इनर सेल मास पहले दो लेयर बना, फिर ये लेयर से ऐसे दो कैविटी बनी। ये वाली कैविटी को एमनियोटिक कैविटी कहेंगे, ये कैविटी को योक सैक कहेंगे। आगे देख लेते हैं। आगे आपका फोकस अब सिर्फ और सिर्फ बायलैमिनार पे होना चाहिए। मतलब ये अभी भी देखो बायलैमिनार डिस्क ही है, अभी भी अगर आप देखोगे तो ये डिस्क अभी भी क्या है, बायलैमिनार है, दो लेयर है, ठीक है। ये अभी भी बायलैमिनार है। ये आगे जाके क्या होता है, आपको मैं लेयर खाली बता रहा हूँ। सपोज कि ये रेड वाली लेयर है, आप ऊपर से देखो, ये मुझे रब करना पड़ेगा पूरा, ये सिर्फ इतना पार्ट आप यहाँ पे देखिए, ये वाला पार्ट आपको मैं डिटेल में बता रहा हूँ कि ये रेड वाली लेयर है, ठीक है, पूरी। पर ये रेड वाली लेयर का कुछ पार्ट जो है वो अंदर जा रहा है। ये आपको साइड व्यू बता रहा हूँ मैं।
ठीक है, रेड वाली लेयर का कुछ पार्ट देखो अंदर जा रहा है। अगर आप इस पार्ट को ऊपर से देखोगे, अभी तो आपको दो बिस्किट जैसा दिख रहा है, ठीक है, ऐसा दो, दो लेयर है ऐसा। यही पार्ट मैं यहाँ पे बना रहा हूँ कि आपको दो डिस्क दिख रही है, आपको दो डिस्क दिख रही है। एक डिस्क आपको देखो, मैं यहाँ पे इसके लिए एक पार्ट बना रहा हूँ, ये डिस्क दिखी आपको रेड कलर की, ये पूरी रेड वाली डिस्क है ये, देखो मैं इसको हाईलाइट कर रहा हूँ यहाँ पे, ये पूरी रेड कलर वाली डिस्क है ये, ठीक है, पूरी रेड वाली डिस्क है ये। और इसी रेड वाली डिस्क के अंदर, इसके नीचे, ठीक है, इसी के नीचे कौन सी डिस्क है, ब्लू कलर वाली डिस्क। तो मैं ब्लू कलर वाली डिस्क बना रहा हूँ इसी के नीचे। तो मैंने क्या किया, मैंने सिर्फ ये पीस निकाला यहाँ से, ये वाली, ये पीस खाली निकाल के मैं तुमको दिखा रहा हूँ कि दो डिस्क है, ये अभी भी दो डिस्क है। ऊपर वाली डिस्क है एपिब्लास्ट, नीचे वाली डिस्क है हाइपोब्लास्ट। बोलो ये समझ में आया?
Yes sir.
ठीक है। अब आप देखिए कि होता क्या है, गैस्ट्रुलेशन, मतलब ये, ये ऊपर वाली जो लेयर है ना वो थोड़ी नीचे की तरफ जाएगी। मतलब अगर ये ऊपर वाली लेयर को आप यहाँ से देखो तो ये अभी भी आपको ये रेड कलर वाली लेयर दिख रही है। तो ये रेड कलर वाली जो लेयर है ऊपर से आप देख रहे हो, तो ये एरिया से थोड़ी नीचे जा रही है वो, ये एरिया से, ये एरिया से, मतलब ये वाला जो पार्ट है वो थोड़ा नीचे जा रहा है ऐसे, आप देख सकते हो यहाँ पे। तो ये जो नीचे जा रहा है तो आपको देखो एक हल्की सी लाइन दिख रही होगी यहाँ पे, वो यही है कि ये वाला जो पार्ट है वो थोड़ा नीचे जा रहा है। और ये जब नीचे जाता है, इस एरिया को हम कहते हैं प्रिमिटिव स्ट्रिक। देखिए ये थोड़ा एरिया जो है वो नीचे जा रहा है, और ये जो नीचे जाना है इसे हम क्या कहते हैं, प्रिमिटिव स्ट्रिक। वो यही है, इसी को, इसी को मैं प्रिमिटिव स्ट्रिक कहूँगा। देखो थोड़ा नीचे गया ये पार्ट।
ऊपर वाला हाइपोब्लास्ट, नीचे वाला, ऊपर वाला एपीब्लास्ट और नीचे वाला अभी भी हाइपोब्लास्ट। अब आप देखो कि हाँ मेरे को नीचे के भी सेल्स बनाने होंगे, ये नीचे वाले सेल्स है, ठीक है। अब यहाँ पे ये डायग्राम में आप देखो तो ये जो प्रिमिटिव स्ट्रिक है वो कुछ सेल्स बनाएगा। वो सेल्स मैं यहाँ पे येलो, ब्लू कलर, येलो से बना रहा हूँ कि ये प्रिमिटिव स्ट्रिक के सेल्स, ये ना कुछ ये लोग नए सेल्स बनाएँगे। देखो ये कुछ नए सेल्स बना के ये लोग डाल रहे हैं। ये जो एरिया जो नीचे की तरफ जा रहा है, ये लोग क्या कर रहे हैं, ये लोग कुछ नए सेल्स बना रहे हैं। आगे जाके ये एरिया तीन लेयर का हो जाएगा। ये देखो, ये देखो, ये तो बना ही था, और यहाँ से देखो एक नया लेयर बना है येलो, ये, ये सेल्स की जो लेयर बनी, ये वाली सेल्स पहले डिस्प्लेस करेगी, हटाएगी। किसको हटाएगी? ये पहले हटाएगी किसको बताओ? ये वाला कौन सा लेयर है? ब्लू वाला, ये कौन सा लेयर है? निकिता, सिया, बताइए।
हाइपोब्लास्ट।
ये हाइपोब्लास्ट है, तो ये हाइपोब्लास्ट को हटा रही है ये। तो देखो हाइपोब्लास्ट इधर थोड़ा साइड में आ गया, ये हाइपोब्लास्ट देखो थोड़ा साइड में आ गया। फिर देखो हाइपोब्लास्ट को थोड़ा हटा दी साइड में।
और ये जो येलो कलर वाला सेल बना, ये सबसे पहला सेल बना है, इसको मैं बोलूँगा एंडोडर्मिस। ठीक है, मैं आप लोगों के लिए लेबल कर दे रहा हूँ। ये वाला सेल जो येलो कलर वाला है, इसे मैं क्या कहूँगा? एंडोडर्मिस। पहला जर्म लेयर बना, इसको मैं बोलूँगा एंडोडर्मिस। ये किसको डिस्प्लेस कर रहा है? हाइपोब्लास्ट को डिस्प्लेस कर रहा है। एक बार ये चीज मैं वापस से यहाँ पे बता रहा हूँ, प्लीज ये यहाँ ध्यान दीजिए। ये था 64 सेल स्टेज, जिसको हम बोल रहे थे ट्रोफोब्लास्ट। बाहर के, हाँ सॉरी, 64 सेल स्टेज है जिसको हम बोलते हैं ब्लास्टोसिस्ट। इसमें बाहर वाला सेल होता है ट्रोफोब्लास्ट, अंदर वाला सेल होता है inner cell mass. Inner cell mass से ही बेबी बनता है, दैट इज एम्ब्रियो बनता है इनर सेल मास से। अभी ये जो इनर सेल मास है ये आगे जाके दो टाइप के सेल्स में डिफरेंशिएट होगा, ऊपर वाला एपिब्लास्ट, नीचे वाला हाइपोब्लास्ट। तो ये देखो, ये दो टाइप के सेल में डिफरेंशिएट हो गया इनर सेल मास। एपिब्लास्ट वाला सेल थोड़ा सा लंबा है और हाइपोब्लास्ट वाला सेल थोड़ा छोटा है, क्यूब शेप है। ये दो लेयर बना, दैट इज बायलैमिनार डिस्क। आगे जाके क्या होगा, इससे भी एक लेयर बनेगा, इससे भी एक लेयर बनेगा, तो ऐसा हो जाएगा। इसके आगे क्या हुआ, मैंने सिर्फ ये पार्ट दिखाया कि अभी भी डिस्क के फॉर्म में ही है। अब ये डिस्क जो है इसमें देखो ऊपर की तरफ एपिब्लास्ट है, नीचे की तरफ हाइपोब्लास्ट है। अब क्या होता है, इधर का जो एरिया का एपिब्लास्ट है ना, ये वाला, ये वाले एरिया का एपिब्लास्ट थोड़ा अंदर की तरफ जाएगा। मेरा, मेरे, मेरे उंगलियों पे ध्यान दो आप, यहाँ पे शायद समझ में आ जाए कि ये वाला जो एपिब्लास्ट ना, ये वाला, ये थोड़ा नीचे की तरफ जाता है। तो वही मैंने बताया कि ये पार्ट जो एपिब्लास्ट का है वो थोड़ा नीचे की तरफ जा रहा है। उस, उस प्रोसेस को हम बोलते हैं प्रिमिटिव स्ट्रीक बन रहा है। क्या बन रहा है? प्रिमिटिव स्ट्रीक। प्रिमिटिव स्ट्रीक का मतलब हो रहा है वो पार्ट थोड़ा सा इनवेजिनेट हो रहा है। इनवेजिनेशन मतलब थोड़ा सा अंदर जाना। प्रिमिटिव स्ट्रीक को आप क्या समझ सकते हो? इनवेजिनेशन समझ सकते हो, दैट इज इनवेजिनेशन, थोड़ा सा अंदर जाना। और कौन सा पार्ट इनवेजिनेट हो रहा है? एपिब्लास्ट। एपिब्लास्ट थोड़ा अंदर की तरफ जा रहा है, और जब वो अंदर जा रहा है ना तो वो नए नए सेल्स बना रहा है। वो नए सेल्स एक्चुअली एंडोडर्म है, एंडोडर्म। वो एंडोडर्म सेल्स किसको रिप्लेस करेंगे? हाइपोब्लास्ट वाले सेल्स को रिप्लेस करेंगे। बोलो ये समझ में आया तुमको?
Yes sir.
पक्का? निकिता, सिया, अंकिता, कुछ डाउट है इसमें तो प्लीज पूछिए मुझे। ठीक है, मैं आगे बढ़ता हूं। अब देखिए क्या हो रहा है स्टेप 2 पे। तुम लोगों को ऑलरेडी पता है कि जो एंडोडर्मिस था वो डिस्प्लेस हो चुका है। तो ये देखिए, ये एंडोडर्मिस ऑलरेडी डिस्प्लेस हो चुका है।
ठीक है, इसको किसने डिस्प्लेस किया? एपिडर्मिस ने। तो ये एपिडर्मल वाले सेल्स है, येलो वाले, येलो वाले एपिडर्मल सेल्स है। मैं आप लोगों के लिए यहाँ पे लेबल भी कर दे रहा हूँ। येलो वाले है, सॉरी सॉरी एंडोडर्म वाले सेल्स है ये। तो पहला सेल कौन सा बना? एंडोडर्म। अभी भी तुम लोग देखोगे कि प्रिमिटिव स्ट्रिक था, ठीक है, ये अभी भी क्या है बताइए, ये रेड वाला सेल कौन सा है? This is
Epiblast.
very good, this is epiblast. पर अभी अभी भी और भी ये नया सेल्स बनाते जा रहे हैं, ये ग्रीन कलर के सेल्स बनाते जा रहे हैं। और ये जो ग्रीन कलर के सेल्स जो बन रहे हैं इसको मैं बोलूँगा मीजोडर्म। ये ग्रीन वाला सेल्स कौन सा बना है? मीजोडर्म बना है। तो मैं इसको लेबल कर रहा हूं, ये ग्रीन वाला सेल मीजोडर्म है। तो दूसरा लेयर जो बनेगा ये मीजोडर्म है। और ऊपर के जो बचे हुए सेल है वो है एक्टोडर्म, वो एक्टोडर्म है। तो ये लेयर आगे जाके, आगे जाके तीन लेयर बनेगा तुमको, तीन लेयर बनेगा। ये देखिए, ये एक रेड वाली लेयर होगी, ये होगी एपिब्लास्ट, इसको बोलूँगा मैं एक्टोडर्म। ये एपिब्लास्ट अब क्या कहलाएगी? एक्टोडर्म। ठीक है, दूसरी लेयर कौन सी होगी? ग्रीन वाली, मीजोडर्म। ये देखो, ये बीच वाली लेयर, ये मीजोडर्म बनी। और तीसरी लेयर कौन सी होगी? एंडोडर्म, ये येलो वाली। तो ये हो गई एक्टोडर्म, मीजोडर्म, एंडोडर्म।
तो टोटल कितनी अब लेयर बन गई? पहले बायलैमिनर था, अब क्या हो गया? पहले बायलैमिनर कहला रहा था, अब क्या कहलाएँगे? ट्राइलैमिनर। अब ये ट्राइलैमिनर डिस्क कहलाएगी, समझ रहे हो? पहले दो लेयर की डिस्क बनी थी, अब तीन लेयर की डिस्क बन गई। इसी प्रोसेस को हम कहते हैं गैस्ट्रुलेशन। गैस्ट्रुलेशन का मतलब ही होता है formation of three germ layer, तीन जर्म लेयर बनना, that is ectoderm, mesoderm, endoderm. समझ रहे हो ये चीज? और ये गैस्ट्रुलेशन कब होता है? पंद्रहवें दिन से स्टार्ट हो जाता है ये, at the fifteenth day. Sorry sorry sorry, हाँ, इम्प्लांटेशन आठवें दिन होता है ना, याद करो। इम्प्लांटेशन कौन से दिन हो रहा था? ब्लास्टोसिस्ट कब बन रहा था? पाँचवें या छठे दिन पर क्या बन रहा था? ब्लास्टोसिस्ट बन रहा था, जो कि 64 सेल स्टेज है। आठवें दिन पे क्या हो रहा था?
इम्प्लांटेशन।
यस। और पंद्रहवें दिन पर हो रहा है गैस्ट्रुलेशन, मतलब तीन जर्म लेयर बनना। बच्चे में आगे जाके तीन जर्म लेयर बन रहे हैं, गैस्ट्रुलेशन। और इसी के साथ अगर आप यही बेबी को आगे जाके देखोगे तो ये बेबी में ये बाहर वाला लेयर होगा, ये बाहर वाला लेयर है बेबी का, ये एक्टोडर्म, और ये अंदर का ग्रीन वाला लेयर बेबी का। ये बेबी का कौन सा लेयर? ये मीजोडर्म, ठीक है, ये एक्टोडर्म, और सबसे अंदर वाला
एंडोडर्म।
यस।
तो एंडोडर्म तुम लोग देख रहे हो कि इसके अंदर के डाइजेस्टिव ट्रैक को लाइन कर रहा है एंडोडर्म।
Yes sir.
अंदर उस, अंदर उसका गट होगा, डाइजेस्टिव ट्रैक उसको लाइन कर रहा है। तो ये बेबी बना, बेबी बना मतलब बेबी बनने से पहले ना तीन लेयर बनेंगे, एक्टोडर्म, मीजोडर्म, एंडोडर्म, और बाद में वो लेयर से टिश्यू बनेगा। एक्टोडर्म लेयर से कौन कौन सा टिश्यू बनता है? आपका स्किन, समझ रहे हो, पूरा का पूरा ब्रेन बन रहा है, देखो नर्वस सिस्टम। तो देखो इतना तुम लोग सिर्फ अपने दिमाग में याद रखो कि रेड वाला जो है वो क्या है, एक्टोडर्म, ग्रीन वाला क्या है, मीजोडर्म, और येलो वाला है एंडोडर्म। सिर्फ तुम लोग इतना याद रखो, समझ रहे हो
Yes sir.
तुम लोग सिर्फ। और एक और चीज याद रखना कि गैस्ट्रुलेशन की शुरुआत कैसे पता चलती है? पता चलती है फॉर्मेशन ऑफ प्रिमिटिव स्ट्रीक से। फॉर्मेशन ऑफ प्रिमिटिव स्ट्रीक से पता चलती है गैस्ट्रुलेशन। मतलब जब प्रिमिटिव स्ट्रीक बनना स्टार्ट होता है, जैसे कि यहाँ पे प्रिमिटिव स्ट्रीक क्या था, ये था इनवेजिनेशन ऑफ एपीब्लास्ट। जब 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 एपीब्लास्ट अंदर की तरफ जाता है, यहाँ पे आप देख भी रहे हो कि ये एपीब्लास्ट है रेड वाला, एपीब्लास्ट थोड़ा अंदर की तरफ जा रहा है, इसी तो ये इतना पार्ट का देखो चीज अंदर जा रहा है। मैं इधर से ग्रीन कलर से यहाँ पे बता रहा हूँ, ये देखिए, ये देखो, ये प्लीज यहाँ पे ध्यान दो, ये वाला पार्ट देखो अंदर की तरफ जा रहा है, मैं एरो छोटा छोटा बना रहा हूँ, अंदर की तरफ जा रहा है ये पार्ट। तो एक हल्की सी लाइन जो नजर आ रही है वो यही है कि वो प्रिमिटिव स्ट्रीक बन रहा है, मतलब उतना पार्ट थोड़ा अंदर की तरफ जा रहा है ये। तो जब प्रिमिटिव स्ट्रीक बनना स्टार्ट होता है, इस ये इंडिकेशन दे रहा है कि गैस्ट्रुलेशन का प्रोसेस चालू हो रहा है। ओके, गैस्ट्रुलेशन का प्रोसेस चालू हो रहा है। वो कब होता है इंडिकेशन? जब प्रिमिटिव स्ट्रीक बनता है। दूसरा, तुम लोगों को मैंने ये कैविटी बताई थी, ये वाली कैविटी याद करो, ये कैविटी को क्या बोलते हैं? कोई मुझे बता दे इस कैविटी का नाम क्या था? ये कैविटी को
Blastocoel.
ब्लास्टो, बोलिए रॉन्ग तो रॉन्ग, कोई बात नहीं, ब्लास्टोसील। ये जो कैविटी है, इस कैविटी को हम कहते हैं ब्लास्टोसील। ब्लास्टोसिस्ट नहीं, ब्लास्टोसिस्ट तो पूरा स्ट्रक्चर है, ये पूरा स्ट्रक्चर को मैं ब्लास्टोसिस्ट कहता हूं या ब्लास्टुला कहता हूं।
मैं ये कैविटी की बात कर रहा हूं सिर्फ, ये कैविटी को ब्लास्टोसिल कहते हैं। तो जब ये कैविटी खत्म हो जाती है वो इंडिकेशन देता है कि अब गैस्ट्रुलेशन कंप्लीट हो गया है। ऑब्लिटरेशन ऑफ ब्लास्टोसील, ऑब्लिटरेशन का मतलब होता है खत्म होना। ब्लास्टोसील का खत्म होना इंडिकेशन दे रहा है कि गैस्ट्रुलेशन की प्रक्रिया भी खत्म हो चुकी है। और प्रिमिटिव स्ट्रीक का बनना वो इंडिकेशन देता है कि गैस्ट्रुलेशन चालू हो रही है। मैं यहां पे लिखता हूं क्योंकि तुम लोग यह खुद देखो कि जब ये नया नया सेल बनता है ना, पहली बार जब ये नया नया सेल बनता है तो ये सेल्स किसको हटाता है? ये सेल्स हाइपोब्लास्ट को हटा रहा है। तो धीरे धीरे वो सेल भर रहा है और ब्लास्टोसिस्ट खत्म हो जाता है। मैं सिर्फ इतना लिखूंगा, ये देखो यहाँ पे तुम लोग सिर्फ इतना याद रखो, ऑब्लिटरेशन ऑफ ब्लास्टोसील। ऑब्लिटरेशन का मतलब होता है खत्म होना। ब्लास्टोसील जो है वो कैविटी जो है वो अब खत्म हो गई है almost. So obliteration of blastocoel क्या इंडिकेट कर रही है? टर्मिनेशन ऑफ गैस्ट्रुलेशन। क्या इंडिकेट कर रही है? Termination of gastrulation. और फॉर्मेशन ऑफ प्रिमिटिव स्ट्रिक क्या इंडिकेट कर रही है? प्रिमिटिव स्ट्रिक का बनना इंडिकेट कर रहा है स्टार्टिंग ऑफ गैस्ट्रुलेशन या इनिशिएशन। इनिशिएशन का ही मतलब होता है स्टार्टिंग। ठीक है, मैंने यहाँ पे तुम लोगों को बताया कि देखो ये तीन, तीन लेयर बन गए। जब तीन लेयर बनते हैं तब उसे हम कहते हैं ट्राइलेमिनर डिस्क, मतलब वही तीन जर्म लेयर्स बन गए। इसी प्रक्रिया को हम कहते हैं gastrulation. Gastrulation is nothing but it is the formation of three germ layer, that is ectoderm, mesoderm, endoderm. तो यही तीन जर्म लेयर, ये पहले ऐसे जर्म लेयर बनेगा और बाद में ये डेवलप्ड होगा बेबी में। तो आप देखिए कि यही प्रोसेस जो है वो आगे जाके ऐसा, यही आगे जाके कुछ इस तरह से अरेंजमेंट होता है कि वो बेबी बन जाता है। तो यहाँ पे कुछ मॉर्फोजेनेटिक मूवमेंट हुआ है। क्या हुआ है यहाँ पे? कुछ मॉर्फोजेनेटिक मूवमेंट हुआ है। मतलब ये जो सेल्स है ना, इनका कुछ ऐसा मूवमेंट हुआ आपस में कि ये ऐसा बन गया बेबी की तरह, और ये बेबी का हेड है। समझ रहे हो? मैं एक बार चीज को वापस से रिपीट करता हूं और फिर आपको पूछता हूं समझा कि नहीं समझा। ठीक है, मैं यहाँ पे फर्स्ट स्लाइड पे वापस आ जाता हूँ।
एक बार फिर से देख लेते ये एक 64 सेल स्टेज है जिसको मैं ब्लास्टोसिस्ट कह रहा था। बाहर के सेल्स को हम कहते हैं ट्रोफोब्लास्ट। ट्रोफोब्लास्ट से कुछ भी लेना देना नहीं है, क्योंकि ट्रोफोब्लास्ट क्या बनाने के लिए काम आता है? प्लासेंटा। ट्रोफोब्लास्ट वाला सेल बाहर का होता है, उससे प्लासेंटा बनता है व्हाइट कलर का। बट जबकि अंदर का जो सेल है रेड कलर का, उसको हम इनर सेल मास बोलते हैं, उससे एम्ब्रियो बनता है। एम्ब्रियो मतलब बेबी बनता है। तो ट्रोफोब्लास्ट सेल जो बाहर का है, उससे प्लासेंटा बन रहा है और इनर सेल मास से एम्ब्रियो बन रहा है, बेबी बन रहा है। हम लोगों को इनर सेल मास पे फोकस करना है, क्योंकि हम लोग अभी बेबी के बारे में पढ़ रहे हैं, प्लासेंटा के बारे में नहीं पढ़ रहे। तो इतना याद रखना कि ये जो इनर सेल मास है वो पहले दो टाइप के लेयर में कन्वर्ट होता है। ऊपर वाली लेयर को आप कहते हो एपीब्लास्ट, नीचे वाली लेयर को आप बोलते हो हाइपोब्लास्ट। ये हाइपोब्लास्ट भी इनर सेल मास से ही बना हुआ है, इनर सेल मास का ही पार्ट है। बस फर्क इतना है कि जो एपीब्लास्ट सेल्स होता है वो थोड़े कॉलम लाइक होते हैं, लॉन्ग एंड टॉल, जबकि हाइपोब्लास्ट वाले सेल्स थोड़े छोटे एंड क्यूब शेप होते हैं। तो पहले ये इनर सेल मास कुछ इस तरह से अरेंज होगा कि आपको सेल की दो लेयर मिलेगी। तो ये दो लेयर एक डिस्क की तरह है। डिस्क क्यों बोल रहा हूं? क्योंकि आप आगे से देख रहे हो, पर सेल तो एक बॉल की तरह है। तो सोचो उस बॉल के अंदर एक प्लेट है, प्लेट, और दो प्लेट है, दो प्लेट, ये एक प्लेट की तरह है, तो इसको हम बोलेंगे बायलैमिनर डिस्क। फिर आगे जाके क्या होगा, अरेंजमेंट कुछ इस तरह से होगा कि ये जो एपीब्लास्ट सेल है वो पूरा फैल जाएगा ऊपर की तरफ, सेम हाइपोब्लास्ट भी पूरा नीचे की तरफ फैल जाएगा। तो ऐसा आपको मिलेगा, दो स्ट्रक्चर मिलेगा और दोनों में अपनी अपनी कैविटी होगी। तो ये वाली कैविटी को एमनियोटिक कैविटी कहते हैं। ये एमनियोटिक कैविटी में मैं आऊंगा, मैं बताऊंगा तुम लोगों को कि एमनियोटिक कैविटी क्या था, यही था। और ये अंदर वाला जो है ये पूरा स्ट्रक्चर योक सैक बनता है, ठीक है। अभी ये अभी भी दो लेयर है बीच का पार्ट, तो बीच का पार्ट में जो दो लेयर है बायलेमिनर डिस्क, इसके एपीब्लास्ट में कुछ पार्ट अंदर की तरफ चला जाएगा। सपोज कि ये मेरा हाथ एपीब्लास्ट है और इसके नीचे हाइपोब्लास्ट है, तो एपीब्लास्ट का कुछ पार्ट नीचे की तरफ जाने लगेगा। इसको कहते हैं इनवेजिनेशन या प्रिमिटिव स्ट्रिक बनना। और प्रिमिटिव स्ट्रिक बनना ये इंडिकेशन दे रहा है कि गैस्ट्रुलेशन की प्रक्रिया अब चालू होने जा रही है। तो प्रिमिटिव स्ट्रिक बनता है, बन गया, थोड़ा ये पार्ट अंदर की तरफ चला गया। अब क्या होगा कि जो पार्ट अंदर गया है ना, वो सेल अब नए नए सेल बनाना स्टार्ट करेंगे। मतलब ये जो सेल्स जो अंदर चले गए थोड़े, है ना, एपीब्लास्ट का जो सेल थोड़ा नीचे चला गया, वही एपीब्लास्ट के सेल्स जो थोड़े नीचे गए वो अब नया नया सेल बनाएंगे। तो पहला कौन सा सेल्स बनाएंगे? एंडोडर्मिस। तो ये एंडोडर्मिस जो देखो येलो कलर का सेल है, ये एंडोडर्मिस अब किसको हटा रहा है? हाइपोब्लास्ट को हटा रहा है। और देखो हाइपोब्लास्ट में जाके लग गया, तो ये एंडोडर्मिस की लेयर सबसे पहले बनी। फिर ये वापस से दूसरा सेल बना रहे हैं, और भी सेल बना रहे हैं ग्रीन कलर का। ये कौन सा सेल है? मीजोडर्म सेल है। वो किसके बीच में आ जाएगा? एंडोडर्म और हाइपो इसके बीच में आ जाएगा। और जो बचा हुआ रेड वाला सेल है ना, अब आप इसको एपीब्लास्ट नहीं कहोगे, अब आप इसको एक्टोडर्म कहोगे। समझ रहे हो? अब आप इसको क्या कहोगे? एक्टोडर्म कहोगे।
तो अब यहाँ पे टोटल तीन लेयर बन गया, एक्टोडर्म, मीजोडर्म, एंडोडर्म। तो क्वेश्चन exam में क्या पूछते हैं कि ये तीन जर्म लेयर है, ऊपर वाला एक्टोडर्म, नीचे बीच वाला मीजोडर्म, नीचे वाला एंडोडर्म। तो सबसे पहला जर्म लेयर कौन सा बना था? चलिए बताइए, मेरा क्वेश्चन है आप लोगों से, सबसे पहला जर्म लेयर कौन सा बना था?
Sir endoderm
Very good, very good. सबसे पहला जर्म लेयर बना था endoderm. First germ layer form is endoderm and this is followed by mesoderm. इसके बाद कौन सा लेयर बनता है? मीजोडर्म।
mesoderm then ectoderm.
और, और बाद में जो ऊपर बचा, और बाद में जो ऊपर बचा हुआ एपिब्लास्ट है, तब आप उसको एक्टोडर्म कहोगे। समझ रहे हो? पहले आप एक्टोडर्म नहीं कहोगे, मीजोडर्म बनने के बाद ही आप ऊपर वाले सेल्स को एक्टोडर्म कह सकते हो। And then this is followed by ectoderm. ये चीज याद रखना, ठीक है? ये क्वेश्चन पूछ लेंगे। और ये तीन जर्म लेयर बने, इसी प्रक्रिया को हम कहते हैं गैस्ट्रुलेशन। देखो यही बन गया गैस्ट्रुलेशन, क्योंकि अब तीन जर्म लेयर बन गए, ट्राइलेमिनर डिस्क। और मैंने लास्ट में बताया था कि ये तीन जर्म लेयर बाद में, ये तीन जर्म लेयर बनने के बाद यही सेल्स कुछ इस तरह से आपस में मूव करते हैं, एक टाइप का मॉर्फोजेनेटिक मूवमेंट होता है कि ऐसे करके बेबी बनता है। और आप बाहर की लेयर देख सकते हो कि वो एक्टोडर्म है, और बीच में ग्रीन कलर की लेयर देख सकते हो कि वो मीजोडर्म है, और अंदर येलो कलर की लेयर देख सकते हो कि वो एंडोडर्म है। और ये मैंने लिखा है कि गैस्ट्रुलेशन यही था, तीन लेयर बनना, इसी प्रक्रिया को गैस्ट्रुलेशन कहते हैं। और ये प्रोसेस कब स्टार्ट हो जाता है? पंद्रहवें दिन पर, ठीक है, पंद्रहवें दिन पर स्टार्ट होता है। पहले दिन पर फर्टिलाइजेशन हुआ, एग और स्पर्म आके मिला, ठीक है। सा-, छठे दिन पर ब्लास्टोसिस्ट बना, आठवें दिन पर इंप्लांटेशन हुआ, पंद्रहवें दिन पर गैस्ट्रुलेशन हुआ। तो गैस्ट्रुलेशन बनने की शुरुआत क्या दिखती है कि गैस्ट्रुलेशन की शुरुआत स्टार्ट हो गई है जब प्रिमिटिव स्ट्रीक बनता है तब। और जब ब्लास्टोसिल खत्म हो जाता है वो इंडिकेशन देता है कि ब्लास्टोस की गैस्ट्रुलेशन की प्रक्रिया भी जो है वो अभी खत्म हो चुकी है। सो ऑब्लिटरेशन का मतलब होता है ब्लास्टोसिल का खत्म हो जाना, वो कैविटी अब नहीं दिखेगी आपको। कौन सी कैविटी? जो कैविटी आपको यहाँ पे दिख रही थी, ये देखिए, ये जो कैविटी आपको दिख रही थी ना, ये ब्लास्टोसिल, ये कैविटी अब कंप्लीटली खत्म हो जाती है जब तीन जर्म लेयर बन चुका होता है पूरी तरह से, समझ रहे हो, तब वो कैविटी पूरी सेल से भर जाती है। तो ये चीज समझ में आया आपको? किसी को कुछ डाउट है इसमें?
No sir, I have no doubt.
हाँ पूछिए।
सर मैंने कहा कि मुझे नहीं, मतलब मुझे कोई भी डाउट नहीं है।
अच्छा, आपको कोई भी डाउट नहीं है। और गरिमा, निकिता, आपका कुछ क्वेश्चन इस पॉइंट से related?
No sir. No sir.
Okay, very good. आगे बढ़ते हैं। अब यही चीज देखिए आगे जाके क्या होता है, ठीक है, यही चीज आगे जाके क्या होता है देखिए कि <clears throat> मैं नेक्स्ट स्लाइड पे आऊँगा। यही तीन जर्म लेयर है, ठीक है, नेक्स्ट स्लाइड पे आएँगे। अब यही तीन जर्म लेयर है और ये, ठीक है, ये बेबी का हेड बन रहा है एक्टोडर्म, और इसके अंदर था मीजोडर्म, उसके अंदर था एंडोडर्म, ये वाली लेयर सबसे अंदर वाली। एंडोडर्म तो गट के अंदर है सीधा। अब आपको एक चीज याद रखने की, यहाँ पे एक छोटी सी ट्यूब होती है जो बच्चे के नेवल में गया होता है। नेवल मतलब ये पेट का जो पार्ट है, राइट, ये वाला जो पार्ट होता है, यहाँ से एक ट्यूब होता है और ये प्लासेंटा से कनेक्ट रहता है। ये प्लासेंटा है, यहाँ पे एक डिस्क की तरह ऑर्गन है। ये प्लासेंटा एक टेम्पररी ऑर्गन है, ये एक पतला सा लेयर होता है, ये भी ऑर्गन बनता है पर टेम्पररी है, मतलब डिले, बच्चा जैसे जैसे बन रहा है वैसे वैसे प्लासेंटा भी बन रहा है। तो सीधी सी बात है कि डिलीवरी के टाइम पे जब बच्चे को निकाल देंगे तो प्लासेंटा को भी निकाल देंगे, ठीक है। और ये बच्चा एक एनवायरनमेंट के अंदर है, ये देखिए ये पूरा एक कैविटी है, इसी कैविटी को हम क्या कह रहे हैं, ये पूरे कैविटी को हम कहेंगे एमनियोटिक कैविटी। और इसी एमनियोटिक कैविटी के अंदर फ्लूइड भरा हुआ है जिसे हम एमनियोटिक फ्लूइड कहेंगे। तो इसके अंदर के फ्लूइड को मैं कह देता हूँ एमनियोटिक फ्लूइड।
और यही एमनियोटिक कैविटी तुमको मैंने बताई थी, वो यही थी। ये देखिए, ये दिख रहा है एमनियोटिक कैविटी, ये कैविटी ये वही है, मतलब बच्चा कुछ इसी के अंदर ग्रो हो रहा था ऐसा। और ये बना प्लासेंटा, और ये है अम्बिलिकल कॉर्ड, ठीक है। इसमें दो ब्लड वेसल है, मैं इसे लेबल कर दे रहा हूं आप लोगों के लिए। ये जो पार्ट है, इस पार्ट को हम कहते हैं अम्बिलिकल कॉर्ड, ठीक है। ये चीज याद रखना आप लोग। अब ये जो अम्बिलिकल कॉर्ड होता है, ये एक ट्यूब है जो बच्चे को मां के प्लासेंटा से, मतलब बच्चे को प्लासेंटा से कनेक्ट करके रखा है, ठीक है। अम्बिलिकल कॉर्ड और प्लासेंटा के बारे में ध्यान से देखना, ये डायग्राम को भी याद रख लो। इसके नेक्स्ट स्लाइड में मैं तुमको अम्बिलिकल कॉर्ड और प्लासेंटा के बारे में बताऊंगा, ठीक है। ये डायग्राम को भी ध्यान से याद रखो आप लोग, ठीक है। नेक्स्ट स्लाइड पे आता हूं। ये प्लासेंटा है, ठीक है। यहां पे मैं पॉइंट लिखूंगा प्लासेंटा के बारे में। और ये है अम्बिलिकल कॉर्ड जो बच्चे की नेवल में गया हुआ है, ठीक है। ये आप लोगों के कन्वीनियंस के लिए मैं बेबी बना देता हूं यहाँ पे छोटा सा। यहाँ पे मैं आपको पॉइंट बोल रहा हूं अम्बिलिकल कॉर्ड के बारे में। ये जो कॉर्ड है इसमें तीन ब्लड वेसल है, तीन। इसके अंदर दो अम्बिलिकल आर्टरी है और एक, हाँ बोलिए,
सर, सर प्लेसेंटा वही होता है ना जो नाभि से जुड़ा हुआ होता है और बेबी को डिलीवरी के टाइम पे निकालते हैं तो उसे कट किया जाता है।
नाभि से जो, देखो जो ना, हाँ जो नाभि से जो जुड़ा हुआ होता है ना, उसको हम अम्बिलिकल कॉर्ड कहते हैं। वो ये ट्यूब है, और ये ट्यूब ए, ए, एक बच्चे के इधर से निकल रहा है और दूसरा ये थैली में जाके लग रहा है, इसको थैली कहते हैं।
Yes sir.
ये एकदम पतला सा होता है, डिस्क की तरह होता है ये, इसी को हम प्लासेंटा कहते हैं। क्या होता है ना कि प्लासेंटा एक फिल्टर का काम कर रहा है। प्लासेंटा में मदर का ब्लड आ रहा है, ठीक है, मदर का ब्लड आता है इधर पे। देखो मैं यहाँ पे आपको इतना कहूँगा कि इसमें ये सारे के सारे मदर के ब्लड आ रहे हैं, पर मदर का ब्लड पूरा प्लासेंटा को क्रॉस नहीं करके जा सकता। प्लासेंटा एक फिल्टर का काम करता है, सारा मदर का ब्लड आके इधर जमा हो जाएगा, पर ये मदर का ब्लड इधर से नहीं जाएगा। क्यों? क्योंकि अगर मान लो कि पॉइजन हो सकता है मदर के अंदर, ब्लड में कोई पॉइजन टॉक्सिन हो सकता है, तो जाके बच्चे को हार्म कर देगा। तो प्लासेंटा एक बैरियर का काम कर रहा है। बैरियर मतलब रुकावट का काम कर रहा है। ये मदर का ब्लड प्लासेंटा में आ रहा है, पर प्लासेंटा मदर का सिर्फ क्या भेजेगा इसमें? ऑक्सीजन, न्यूट्रिएंट, वही चीज भेजेगा। पूरा का पूरा मदर के ब्लड को नहीं भेज रहा है यहाँ पे। ये बात आप अपने दिमाग में बैठा लो कि प्लासेंटा एक बैरियर का काम कर रहा है, मतलब मदर का ब्लड प्लासेंटा में आएगा, बट पूरा का पूरा मदर का ब्लड प्लासेंटा से क्रॉस करके नहीं जाएगा। अगर ऐसा होगा तो मान लो कि मदर को अगर कोई बीमारी है तो वो तो बच्चे को भी हो जाएगी, या आ, मदर के ब्लड में अगर कुछ मदर ने ऐसा खा लिया है कि उसमें कुछ पॉइजन है, टॉक्सिन्स है, तो वो बेबी को भी जाके अफेक्ट कर लेगा। तो हम नहीं चाहते कि वो टॉक्सिन जो है वो बच्चे को जाके अफेक्ट करे, वो जो भी जो भी पॉइजन या टॉक्सिन है वो बच्चे को जाके अफेक्ट करे। इसके लिए प्लासेंटा एक बैरियर का काम करता है। तो यहाँ से एक बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या बनता है, अब तुम लोगों से मैं पूछता हूँ कि इस अम्बिलिकल कॉर्ड के अंदर जो ब्लड वेसल्स है, ठीक है, इस ब्लड वेसल, क्योंकि प्लासेंटा को, प्लासेंटा तो मदर के ब्लड को आगे जाने देगा नहीं, पर मदर के ब्लड के अंदर के कुछ चीजों को आगे जाने देगा, जैसे कि ऑक्सीजन, क्योंकि बच्चे को ग्रो होने के लिए ऑक्सीजन चाहिए, न्यूट्रिएंट्स, क्योंकि बच्चे को ग्रो होने के लिए ग्लूकोज, अमीनो एसिड्स वगैरह वगैरह चाहिए। समझ में आई बात? तो मेरे को तुम लोग एक चीज बताओ कि इस अम्बिलिकल कॉर्ड के अंदर किसका ब्लड फिर फ्लो हो रहा होगा, मदर का कि फीटस का, वो बताइए।
Yes sir. Sir repeat your question.
मैं वापस से रिपीट कर रहा हूँ क्वेश्चन कि ये अम्बिलिकल कॉर्ड के अंदर है ना ब्लड वेसल्स है, ठीक है, इसमें तीन ब्लड वेसल है, दो अम्बिलिकल आर्टरी है और एक अम्बिलिकल वेन है। मैं यहाँ पे लिख भी देता हूँ, दो अम्बिलिकल आर्टरी और एक क्या है, अम्बिलिकल वेन है। और मैं इतना भी कहूँगा आपको, मेरे को पहले ये लिख लेने दो फिर मैं पूछता हूँ कि अम्बिलिकल आर्टरी में डीऑक्सीजनेटेड ब्लड फ्लो होता है, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड फ्लो होता है। सोचो अभी तक तो आप लोग पढ़ रहे थे कि आर्टरी के अंदर ऑक्सीजनेटेड ब्लड फ्लो होता है, पर यहाँ पे तुम लोग एक चीज देख रहे हो कि इस आर्टरी में डीऑक्सीजनेटेड ब्लड फ्लो हो रहा है और यहाँ पे अम्बिलिकल वेन में ऑक्सीजनेटेड ब्लड फ्लो होता है।
इसमें ऑक्सीजनेटेड ब्लड फ्लो होता है और इसमें कौन सा ब्लड फ्लो होता है? डीऑक्सीजनेटेड ब्लड फ्लो होता है। तो मेरा तुम लोगों से क्वेश्चन है कि इस अम्बिलिकल कॉर्ड के अंदर जो ब्लड फ्लो हो रहा है वो किसका होगा, माँ का होगा कि बच्चे का होगा? बताइए, क्या वो ब्लड मदर का होगा कि फीटस का होगा?
सर फीटस का।
यस, क्योंकि मैंने पहले ही तुम लोगों को बोला कि प्लासेंटा बैरियर का काम कर रहा है, वो मदर के पूरे ब्लड को जाने नहीं देगा, मदर के ब्लड के सिर्फ कंपोनेंट जैसे ऑक्सीजन एंड न्यूट्रिएंट को ही जाने देगा। आई बात समझ में? तो सीधी सी बात है कि इस अम्बिलिकल कॉर्ड के अंदर जो ब्लड वेसल्स है, अम्बिलिकल आर्टरी और अम्बिलिकल वेन, इसमें बेबी का ब्लड फ्लो हो रहा है, ना कि मदर का। ये एक रैंक क्वेश्चन है, मतलब पूछा जाता है, कई लोगों को नहीं आता ये चीज। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ deoxygenated blood of foetus, foetus मतलब बेबी, ठीक है, deoxygenated blood of foetus.
Sir during during delivery जो डॉक्टर्स कट करते हैं वो हमारी अम्बिलिकल कॉर्ड होती है।
Yes yes yes, delivery के टाइम पे डॉक्टर अम्बिलिकल कॉर्ड को कट करता है, ठीक है, तो भी बच्चे को दर्द नहीं होता। क्यों? क्योंकि अम्बिलिकल कॉर्ड के अंदर कोई भी न्यूरॉन्स नहीं है, नर्व नहीं है, तो उसे कोई पेन की फीलिंग आने नहीं वाली है। तो अम्बिलिकल कॉर्ड में कोई भी नर्व नहीं है। आई बात समझ में? तो उसको कट करता है।
Yes sir.
हाँ, और जो ज-, जब कट कर दिया ना, ऐसे कट कर दिया, तो फिर उसके बाद होता क्या है, बड़ा इंपॉर्टेंट चीज है, डिलीवरी के टाइम पे ये अम्बिलिकल कॉर्ड को कट कर दिया और डिलीवरी के टाइम पे बच्चे को निकालने के, बच्चे को निकालने के बाद प्लासेंटा को भी निकाल देते हैं, क्योंकि हर प्रेगनेंसी में नया नया प्लासेंटा बनेगा। हर प्रेगनेंसी में जो बेबी बनता है उसका अपना एक प्लासेंटा बनता है। प्लासेंटा क्या है? एक टेम्पररी ऑर्गन है। सबसे पहला पॉइंट मैं लिख रहा हूं, प्लासेंटा है क्या? ये एक टेम्पररी ऑर्गन है, परमानेंट नहीं है, क्योंकि जैसे जैसे बच्चा बन रहा है वैसे वैसे प्लासेंटा भी बन रहा है। तो डिलीवरी के बाद जब बच्चे को निकालते हैं तो प्लासेंटा को भी निकाल देंगे, हर बच्चे के लिए एक प्लासेंटा बनेगा। तो ये एक टेम्पररी ऑर्गन है। ये इकलौता ऐसा ऑर्गन है जो दो जनरेशन के टिश्यू से बना हुआ है। इस प्लासेंटा को बनने में आधा टिश्यू बच्चे का लगा और आधा टिश्यू मदर का लगा है। तो ये इकलौता ऐसा टिश्यू है which forms from two different generation. Only organ which forms from forms from two different generation.
बोलो, आई बात है समझ में?
Yes sir.
क्योंकि इसमें आधा टिश्यू मदर का और आधा टिश्यू बच्चे का है। इसके लिए इसको फीटोप्लासेंटल कनेक्शन भी कहते हैं। फीटोप्लासेंटल कनेक्शन, ये एक इंपॉर्टेंट टर्म है, ये याद रखना। सो प्लासेंटा में मदर का ब्लड आ रहा है, ठीक है। ये प्लासेंटा क्या देता है, ये एक चीज याद रखना। ये प्लासेंटा बच्चे को क्या दे रहा है? बच्चा मतलब फीटस, बच्चे को ये देगा oxygen and nutrient, oxygen and nutrient जैसे ग्लूकोज, अमीनो एसिड वगैरह देगा। और उल्टा बच्चे से क्या लेगा? बच्चे का वेस्ट लेके जाएगा, जैसे कि कार्बन डाइऑक्साइड बच्चे का है वो लेके जाएगा, बच्चे का वेस्ट लेके जाएगा, यूरिया, अमोनिया, समझ रहे हो, यूरिया जैसे वेस्ट को लेके जाएगा। तो ये चीज याद रखना कि ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड किससे पास होगा? अम्बिलिकल वेन से पास होगा। और ये कार्बन डाइऑक्साइड वाला ब्लड कहाँ से जाएगा? अम्बिलिकल आर्टरी से जाएगा। तो इस कॉर्ड के अंदर तीन ब्लड वेसल है, जिसमें से दो अम्बिलिकल आर्टरी है जो कि डीऑक्सीजनेटेड ब्लड लेके जाएँगे, जिसमें ये चीजें होंगी बच्चे के, बच्चे की ये चीजें होंगी। तो मैं इधर तुम लोगों के लिए ये भी लिख दे रहा हूँ कि ये चीज किधर से फ्लो होने वाली है। ये चीज जाएगी अम्बिलिकल आर्टरी से, ये अम्बिलिकल आर्टरी से जाएगी बच्चे से प्लासेंटा में। और ये चीज किधर से जा रही है? अम्बिलिकल वेन से जा रही है। बोलो ये चीज समझ में आया क्या? Tell me yes और नो।
Yes sir. Yes sir.
पक्का सबको? गरिमा, निकिता, आप दोनों को?
Yes sir.
ओके, वेरी गुड। आगे बढ़ते हैं। तो प्लासेंटा के बारे में ये तो मैंने बताया आपको कि ये इकलौता ऐसा टिश्यू है, टेम्पररी ऑर्गन है। ये ग्लैंड भी ये ग्लैंड का भी काम करता है, पता है। प्लासेंटा बहुत सारे हार्मोन भी सिक्रेट करता है। प्लासेंटा बहुत सारे, या it's a temporary endocrine gland, इसको हम एक और नाम से बोलते हैं, it's a temporary endocrine gland.
Yes sir.
ये एंडोक्राइन ग्लैंड का मतलब ये कई हार्मोन भी सिक्रेट करता है।
मैं आपको नेक्स्ट पेज पे बताऊँगा इसके बारे में। कई हार्मोन सिक्रेट करता है और इसको बनने के लिए कितना महीना लगता है? थ्री मंथ लगते हैं। थ्री मंथ मतलब फर्स्ट ट्राइमेस्टर तक ये बन जाता है। फर्स्ट ट्राइमेस्टर तक प्लासेंटा बन चुका होता है। ठीक है, ये फर्स्ट ट्राइमेस्टर की स्पेलिंग थोड़ी गलत हो गई। फर्स्ट ट्राइमेस्टर तक बन जाता है ये, याद रखो। अम्बिलिकल कॉर्ड में तुम लोगों को बता दिया कि इसका क्या काम है। ये यहाँ से बच्चे का ब्लड फ्लो हो रहा है, ये चीज याद रखना। Only fetal blood flows.
Sir, what is the meaning of trimester?
Trimester मतलब क्या? तीन महीने। तीन महीने मिलाओगे तो एक ट्राइमेस्टर है। तो प्रेगनेंसी तो नौ महीने का है, तो कितने ट्राइमेस्टर होंगे?
Three.
Sir, three.
तीन ट्राई। तो मैं बोल रहा हूँ पहले ट्राइमेस्टर तक, मतलब तीन महीने के बाद, तीन महीने के ती, तीन महीने तक प्लासेंटा पूरा बन चुका होता है। तीसरा महीना कंप्लीट होने तक, मतलब पहला ट्राइमेस्टर कंप्लीट होने तक प्लासेंटा बन चुका होता है। समझ में आया?
Yes sir.
तभी तो मैंने तुम लोगों को लास्ट Lecture में कहा था कि मेरे को एक बात बताओ कि प्रेगनेंसी को मेंटेन करने के लिए कौन सा हार्मोन है?
Yes, sir.
प्रोजेस्टेरॉन है कि नहीं?
Yes, sir.
तो पहले तीन महीने तक ओवरी के अंदर का कॉर्पस ल्यूटियम बेचारा प्रोजेस्टेरॉन सिक्रेट करते रहता है, करते रहता है।
Yes sir.
पर तीन महीने के बाद तो प्लासेंटा बन चुका है और वो प्लासेंटा अभी खुद का प्रोजेस्टेरॉन सिक्रेट कर रहा है। तो प्रेगनेंसी जो नौ महीने का है उसमें तीन महीने के बाद अगर ओवरी निकाल भी दिया तो क्या अब प्रेगनेंसी पे असर होगा?
No sir.
No, sir.
नहीं होगा, क्योंकि प्लासेंटा बन चुका है और वो अब खुद का प्रोजेस्टेरॉन प्रोड्यूस कर रहा है जिससे प्रेगनेंसी मेंटेन है। उसके अलावा भी बहुत सारे हार्मोन प्रोड्यूस करता है ये प्लासेंटा। एस्ट्रोजन, मैं चलो दूसरे स्लाइड पे लिख देता हूँ कि प्लासेंटा कौन कौन से हार्मोन सिक्रेट करता है, यहाँ पे लिख भी दे रहा हूँ।
Sir, relaxin, oxytocin.
हाँ वेरी गुड, मैं लिखता हूँ, सब सब लिख रहा हूँ यहाँ पे मैं। प्लासेंटल हार्मोन्स, तो ये एक रिलीज कर रहा है प्रोजेस्टेरॉन। आपको जो जो याद आ रहा है वो भी बोलिए, चलिए पार्टिसिपेट कीजिए। एस्ट्रोजन भी रिलीज कर रहा है,
Relaxin, oxytocin.
हाँ ऑक्सीटोसिन रिलीज करता है, बट जो मेन है ऑक्सीटोसिन देखा जाए तो फीमेल का हाइपोथैलेमस ज्यादा रिस्पॉन्सिबल है रिलीज करने के लिए। रिलैक्सिन सिक्रेट करता है, वेरी गुड। रिलैक्सिन का काम मैं तुमको बताऊँगा थोड़े टाइम में, ये डिलीवरी के टाइम पे बड़ा मदद करता है ये रिलैक्सिन। ये नेक्स्ट Lecture में जब हम डिलीवरी पढ़ेंगे ना कि डिलीवरी कैसे होता है वो पढ़ेंगे, तभी आपको रिलैक्सिन का फंक्शन समझ में आएगा। अभी के लिए रिलैक्सिन। उसके अलावा human placental lactotropin, human placental gonadotropin, human placental thyrotropin, human chorionic gonadotropin, है ना, एचसीजी। पता हो ये वाला हार्मोन का क्या काम था? ये प्रेगनेंसी इंडिकेटर हार्मोन था, यूरिन में अपीयर होता था और कॉर्पस लूटियम को डीजनरेट होने से बचाता था। याद आ रहा है?
Yes sir. Yes sir.
एचसीजी इम्प्लांटेशन के टाइम पर रिलीज होता था ये, यही है। और ह्यूमन प्लासेंटल लैक्टोट्रॉफ, ये एचपीएल जो है ह्यूमन प्लासेंटल लैक्टोट्रॉफ, ये मिल्क बनाने में मदद करता है फीमेल में। तो जब फीमेल प्रेग्नेंट होती है तब उसमें प्लासेंटा बनता है, तो प्लासेंटा बनेगा तो ये हार्मोन सिक्रेट होगा और ये हार्मोन फीमेल में मिल्क बनाना, ब्रेस्ट डेवलपमेंट स्टार्ट कर देता है। तो this is human placental lactotroph, human placental gonadotroph, human placental thyrotroph, even human placental somatotroph भी आता है। ह्यूमन प्लासेंटल सोमैटोट्रॉफ मतलब एक टाइप का ग्रोथ हार्मोन है, ग्रोथ हार्मोन है ये। तो human placental somatotroph, human placental lactotroph, gonadotroph, thyrotroph, ठीक है। ये दोनों दो बार मैंने शायद से लिख दिया है,
Yes sir.
दो बार लिख दिया ये चीज। ये सारे हार्मोन्स प्लासेंटा के सिक्रेट किए हुए। ओके, यहाँ देखिए, ये प्लासेंटा के कुछ हार्मोन्स है, मैंने आपको एग्जांपल बताया, बट एक चीज याद रखना कि जब भी अम्बिलिकल कॉर्ड कट करते हैं, मैं आपको एक चीज बता रहा हूं कि बच्चा रोता क्यों है। तो ये अम्बिलिकल कॉर्ड को कट किया तो बताइए कि अब मदर का ब्लड बेबी में जा पाएगा क्या?
No sir.
No sir.
No sir.
तो बच्चे में ऑक्सीजन की कमी होगी, ऑक्सीजन की कमी होगी तो CO2 मतलब कार्बन डाइऑक्साइड का लेवल बच्चे में बढ़ता जाएगा।
Yes sir.
Yes sir.
सिर्फ सुनो मेरी इस बात को ध्यान से सुनो खाली कि बच्चा रोता क्यों है। तीन चार ही पॉइंट बोलूंगा। जब अम्बिलिकल कॉर्ड को कट किया तो मदर का ब्लड जाना बंद, तो ऑक्सीजन भी नहीं, नहीं जा रहा है।
तो बच्चे के अंदर ऑक्सीजन की कमी हो रही है और कार्बन डाइऑक्साइड की लेवल बढ़ते जा रही है। अब जो कार्बन डाइऑक्साइड है उसका लेवल जब बढ़ता है तो वो कार्बन डाइऑक्साइड बच्चे के मेडुला ऑब्लोंगेटा, ब्रेन के पार्ट को सिग्नल देता है सांस लेने के लिए। और बच्चा जब पहली बार सांस लेता है तो उसका लंग पहली बार फूलता है, और लंग फूलने से जोरदार जब लंग फूलता है तो उसको पेन होता है जोरदार, क्योंकि पहली बार हवा लंग में गया और लंग फूला, और लंग के फूलने से आसपास के स्ट्रेच रिसेप्टर्स एक्टिवेट होते हैं और पेन होता है, और उस पेन के से बच्चा रोता है। तो अगर बच्चा रो रहा है वो एक गुड साइन है कि वो बच्चा सांस ले रहा है, वो एक इंडिकेशन दे रहा है कि बच्चा सांस ले रहा है। आई मेरी बात समझ में? क्योंकि बच्चा मदर के पेट में होता है तो सांस नहीं लेता है, उसका लंग फंक्शन नहीं करता है। याद रखना, रेस्पिरेटरी ऑर्गन सबसे लास्ट ऑर्गन होता है जो बच्चे के अंदर डेवलप होता है, क्योंकि बच्चा मां के पेट में एक महफूज एनवायरनमेंट में है, उसे सांस लेने की जरूरत ही नहीं है। क्यों? क्योंकि उसको रेडीमेड ऑक्सीजन मिल रहा है। भाई जब मदर के ब्लड का रेडीमेड ऑक्सीजन मिल रहा है तो बच्चा थोड़ी ना सांस ले रहा है। तो याद रखना कि जब भी बच्चा माँ के पेट में होता है वो सांस नहीं लेता है, उसका लंग नॉन फंक्शनल होता है। उल्टा लंग में तो सब फ्लूइड भरा हुआ है, वो एमनियोटिक फ्लूइड तुम लोगों को बताया था मैंने, ये वाला, ये फ्लूइड सब बच्चे के अंदर भरा हुआ है। पांचवें महीने से तो बच्चा यूरिन भी करना स्टार्ट कर देता है, किडनी वगैरह सब बन चुकी होती है, वो टॉयलेट भी कर रहा है, वो यूरिन वूरिन भी सब भरा हुआ है इसमें, वो भी सब बच्चे के अंदर जा रहा है, लंग में सब भरा हुआ है वो। पर पहली बार सांस कब लेता है? जब उसकी डिलीवरी होती है। जब उसकी डिलीवरी होती है तब वो सांस लेता है, क्योंकि अम्बिलिकल कॉर्ड को जैसे ही कट किया, ऑक्सीजन जाना बंद हुआ, सीओ2 का लेवल बढ़ा, बच्चे के मेडुला ऑब्लोंगेटा को सिग्नल जाएगा कि सांस लो, और बच्चा पहली बार सांस लेगा जिससे उसका लंग फूलेगा, और इतना जोरदार फूलने की वजह से आसपास के पेन वाले रिसेप्टर, स्ट्रेच रिसेप्टर्स एक्टिवेट होते हैं और बच्चा उसके असर रोता है। ये चीज समझ में आई आप लोगों को? बताइए।
Yes sir.
दूसरी चीज अब आपको ये याद रखनी है कि प्लासेंटा तो बन रहा है नो डाउट, ठीक है, आपको ये याद रखना है कि एक बार गैस्ट्रुलेशन हो गया, गैस्ट्रुलेशन हो गया मतलब तीन जर्म लेयर बन चुके हैं। कौन कौन से? मैं वो अलग अलग कलर से लिखता हूं। जैसे मैंने रेड वाला कलर यूज किया था एक्टोडर्म के लिए, एक्टोडर्म के लिए, और मुझे लग रहा है कि मैंने येलो वाला यूज किया था एंडोडर्म के लिए, और ग्रीन वाला यूज किया था मीजोडर्म के लिए।
ठीक है, तो आप लोगों के लिए मैं यहाँ पे अभी एक ऐसा पार्टीशन बना दे रहा हूँ कि कौन कौन से ऑर्गन एक्टोडर्म से बने, कौन से मीजोडर्म से बने और कौन से ऑर्गन एंडोडर्म से बने। ये चीज आप लोगों को याद रहनी चाहिए। ठीक है, कौन से ऑर्गन एक्टोडर्म से बने, कौन से ऑर्गन मीजोडर्म लेयर से बने और कौन से ऑर्गन एंडोडर्म लेयर से बने। ठीक है, उसी पे एक बार ध्यान देना है आपको। ओके, यहाँ देखिए मैं लिख देता हूँ जो एक्टोडर्म से बने, सबसे पहला क्या बना, स्किन, जिसको इंटेग्यूमेंट्री भी कहते हैं। सबसे पहले स्किन बना, ठीक है। उसके बाद स्किन बनने के बाद पूरा का पूरा नर्वस सिस्टम बना। ये नर्वस सिस्टम में ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड आ गया। आप जरा ध्यान से देखिए डायग्राम, ये देखिए यहाँ पे ही मैंने बता दिया था कि जो रेड वाला पार्ट है वो एक्टोडर्म है और पूरा ब्रेन बन रहा है, ब्रेन पूरा नर्वस सिस्टम एक्टोडर्म से ही बना हुआ है। इनफैक्ट ब्रेन से ही स्पाइनल कॉर्ड बनता है, तो पूरा हमारा नर्वस सिस्टम जो है वो एक्टोडर्मल इन ओरिजिन है। ठीक है, ये समझ में आया आपको?
Yes sir.
Okay, skin, nervous system, ठीक है। अभी टीथ का जो बाहर का पार्ट है ना व्हाइट कलर का, इसे हम इनेमल कहते हैं। टीथ का दो पार्ट है, एक इनेमल होता है और एक डेंटाइन होता है। जो आप लोग टीथ का पार्ट बाहर से देखते हो वो सफेद कलर का होता है, वो इनेमल होता है, वो भी एक्टोडर्म होता है। तो मैं यहाँ पे लिखूँगा टीथ इनेमल, वो एक्टोडर्म है। पर टीथ का अंदर का जो पार्ट होता है डेंटाइन, वो मेसोडर्म है। तो मैं यहाँ पे लिखूँगा टीथ डेंटाइन, अंदर का टीथ का बीच का पार्ट वो मेसोडर्म है। ठीक है, टीथ इनेमल के बाद आ जाता है आई। आई का कौन सा पार्ट? आई का रेटिना, कॉर्निया, आई के अंदर का लेंस, ठीक है। फिर एड्रिनल ग्लैंड का मेडुला वाला पार्ट, एड्रिनल मेडुला, ये किडनी के ऊपर होता है, आपको याद होगा एड्रिनल मेडुला। उसके अलावा आप अगर यहाँ पे देखो, आ, ब्रेन के अंदर होता है पीनियल ग्लैंड, पिट्यूटरी ग्लैंड, ठीक है, फेशियल कार्टिलेज, फेशियल चेहरे के चेहरे के कार्टिलेज जो है, नेल्स, हेयर, ओके, ईयर के अंदर कॉकलिया जो सुनने के लिए रिस्पॉन्सिबल है, वेस्टिब्यूल, ये सारे के सारे एक्टोडर्म इन ओरिजिन है, ठीक है। टिम्पैनिक मेम्ब्रेन, कान का पर्दा, आउटर टिम्पैनिक मेम्ब्रेन, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, याद रखना। देखो कान का पर्दा जो है ना हमारा, उसको हम बोलते हैं टिम्पैनिक मेम्ब्रेन। वो इकलौता ऐसा ऑर्गन है जो तीन जर्म लेयर से बना है। उसका बाहर का पार्ट एक्टोडर्म है, बीच का पार्ट मीजोडर्म है और उसके अंदर का पार्ट एंडोडर्म है। तो हमारे कानों में जो कान का पर्दा है, आपने पढ़ा होगा, कान का पर्दा को टिम्पैनिक मेम्ब्रेन कहते हैं, वो तीनों भी जर्म लेयर से बना हुआ है। बाहर वाला पार्ट उसका एक्टोडर्म है, बीच वाला मीजोडर्म है और अंदर वाला एंडोडर्म है। तो इधर भी आएगा, तो यहाँ पे मैं लिख दूंगा कि द मिडल पार्ट ऑफ, इधर middle part of tympanic membrane, कान का पर्दा, टिम्पैनिक मेम्ब्रेन मतलब क्या, कान का पर्दा उसका। और यहाँ पे मैं लिख दूंगा इनर पार्ट ऑफ, सबसे अंदर का पार्ट जो है टिम्पैनिक मेम्ब्रेन का, inner part of tympanic membrane, ठीक है। उसके अलावा मिडल ईयर पे अगर आते हैं, अगर हम मेसोडर्म वाले लेयर से, तो इधर तो मैंने एक तुम लोगों को बता दिया कि टीथ इनैम, टीथ का डेंटाइन, ठीक है, टीथ का एक डेंटाइन वाला पार्ट है, ठीक है। उसके अलावा अब मेसोडर्म वाले पार्ट ने पूरा का पूरा cardiovascular system, heart, blood, blood vessel सब, तो मैं इधर लिखूंगा पूरा का पूरा कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम मेसोडर्म है। तो कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम में क्या क्या आ जाता है, heart, blood vessels that is arteries, veins, capillaries, lymph, lymphatic vessel और पूरा का पूरा ब्लड, ब्लड सेल, सबके सब कार्डियोवैस्कुलर। मसल्स, मस्कुलर सिस्टम, पूरा का पूरा muscles, muscular system, smooth muscles मतलब voluntary muscles, involuntary muscles. Skeletal system में बोन्स एंड कार्टिलेज।
एक्सक्रीटरी स्ट्रक्चर में, एक्सक्रीटरी सिस्टम के अंदर सिर्फ दो ही पार्ट है, किडनी और यूरेटर। किडनी और यूरेटर मेसोडर्म है, ठीक है। पर क्योंकि एक्सक्रीटरी सिस्टम का जो बाकी का पार्ट है ना, ब्लैडर और यूरेथ्रा, देखिए यही एक्सक्रीटरी में बाकी का जो पार्ट है ब्लैडर, यूरिनरी ब्लैडर और यूरेथ्रा, वो एंडोडर्म, ठीक है। इवन गोनैड्स, गोनैड्स मतलब टेस्टिस एंड ओवरी, वो एंडोडर्म है। एंडोडर्म के अंदर तुम्हारा पूरा का पूरा रेस्पिरेटरी सिस्टम एंडोडर्म है, रेस्पिरेटरी सिस्टम। तो रेस्पिरेटरी सिस्टम में क्या आ गया, लंग्स आ गया, ठीक है। फिर कुछ ग्लैंड आ गया, थायराइड ग्लैंड, सब पार्ट इधर ही है, देखो ना, थायराइड, उसके पीछे पैराथायराइड, आगे थाइमस, लंग, ये वाला एरिया जो है वो भी एंडोडर्म है पूरा। Thyroid gland, thymus, parathyroid gland, ठीक है, ये हो गया आपका पूरा का पूरा एलिमेंट्री कैनाल। अगर आप देखो तो एंडोडर्म लेयर के अंदर देखो ये गट था ना, ये तो अंदर का पार्ट है गट, तो पूरा का पूरा गट को लाइन करता हुआ कौन सा लेयर है, एंडोडर्म। गट मतलब समझ रहे हो, एलिमेंट्री कैनाल, डाइजेस्टिव ट्रैक्ट। तो पूरा का पूरा stomach, intestine, small intestine, large intestine, oesophagus, anus, ये सब के सब एंडोडर्म होंगे। इवन लिवर और पैनक्रिया भी, जो खाना पचाने में मदद कर रहे हैं। तो मैं यहाँ पे लिखूँगा पूरा का पूरा एलिमेंट्री कैनाल। एलिमेंट्री कैनाल का मतलब digestive tract, even liver and pancreas, और एड्रिनल ग्लैंड का कॉर्टेक्स वाला पार्ट भी इधर ही आ जाता है, एड्रिनल ग्लैंड का कॉर्टेक्स, क्योंकि मेडुला वाला पार्ट इधर था, इधर था। ये याद रखना है आपको, ये क्वेश्चन आता है। इवन टंग भी एंडोडर्म है, टंग, जीभ, बोलो, ये याद रखना, ये exam में क्वेश्चन यहीं से आएगा।
किया आप सब लोगों ने नोट डाउन ये चीज? एवरीवन, अंकिता, गरिमा, निकिता, सिया, आप लोगों ने नोट डाउन किया ये चीज?
Yes sir.
ये क्वेश्चन आएगा exam में, ठीक है, याद रखना कि किस लेयर से कौन सा ऑर्गन बना हुआ है। एक्टोडर्म वाला लेयर देखो, मैंने इसके लिए मैंने, मैंने इस, इसी के लिए देखो रेड कलर बताया था, सब रेड कलर के लिखे हुए, ग्रीन कलर से मेसोडर्म बताया था और येलो कलर से एंडोडर्म बताया था। If you want I can just draw a small diagram, यहाँ पे एक छोटा सा बेबी का डायग्राम बना देता हूँ। हेड सबसे बड़ा होता है, ये एक्टोडर्म, ठीक है, उसके नीचे था ये मेसोडर्म, ये, और सबसे अंदर था एंडोडर्म, ये याद रखना। और <clears throat> एक बात और कि जब भी बच्चे का डिलीवरी होता है तो सबसे पहले उसका हेड निकलता है, क्योंकि उसके शोल्डर से भी बड़ा उसके हेड का डायमीटर होता है। अगर आप देखोगे यहाँ पे ये वाले स्लाइड में, तो सपोज कि ये यूट्रस है, ये यूट्रस है, ठीक है, और बच्चे का पहले क्या बाहर आ रहा है? हेड। ये देखिए, ये उसका हेड है, और उसका हेड का डायमीटर उसके बॉडी के डायमीटर से बड़ा होता है। सोचिए, ये बच्चा है, इस तरह से बेबी बाहर आता है। मतलब मैं ये बोलना चाह रहा हूं कि बच्चे के हेड का डायमीटर उसके शोल्डर के डायमीटर से बड़ा है, इसके लिए हेड पहले बाहर आ रहा है। और हेड ही क्यों निकलना चाहिए? क्योंकि हेड थोड़ा सा स्मूथ होता है, सॉफ्ट, गोल जैसा है, तो निकलने में आसानी होगी। इस पोजीशन को हम बोलते हैं vertical position, we call it as vertical position. अगर ये पोजीशन चेंज हो गई तो ऑपरेशन करके डिलीवरी करनी पड़ेगी। कि मान लो बच्चा थोड़ा सा पलट गया या आगे पीछे हो गया तो सोनोग्राफी में तो पता चल जाता है, और तब डॉक्टर सर्जरी करेगा, सीजे-, सीजेरियन बोलते हैं हम उसको, सीजेरियन। अगर ऐसा वर्टिकल पोजीशन रहेगा तो नॉर्मल डिलीवरी होगी, तो ऑपरेशन करने की जरूरत नहीं पड़ेगी।
बट अगर पोजीशन एबनॉर्मल हुआ तो हम सिजेरियन करना पड़ता है, ऑपरेशन। ये चीज समझा सबको?
Yes sir.
गुड। अभी लास्ट टॉपिक पे आज, आज का लास्ट टॉपिक हम कर लेते हैं कि नाइन मंथ का जो पीरियड होता है, ठीक है, प्रेगनेंसी, प्रेगनेंसी मतलब कितना महीना? नाइन महीना, नाइन मंथ। नाइन मंथ मतलब कितने ट्राइमेस्टर? Three trimester. थ्री ट्राइमेस्टर मतलब कितने हफ्ते? कितने हफ्ते? Thirty six to thirty eight weeks. अगर दिन में बोलूं तो दो सौ छाछठ दिन, बिना, बिना वो चौदह दिन कंसिडर किए हुए। देखो सात दिन तो लगता था किसको,
ब्लास्टोसिस्ट बनने में।
वो ब्लास्टोसिस्ट बनने में सात दिन लगता था, राइट। अब, अब मेरे को बता प्रेगनेंसी अचीव कब होती है?
इम्प्लांटेशन।
इम्प्लांटेशन पे। तुम लोग एक बार जरा इस पे आ जाओ, मेंस्ट्रुअल साइकिल पे आ जाओ। तो मैं चौदहवें दिन पे ओव्यूलेशन होता है ना,
Yes sir.
चौदहवें दिन पर ओव्यूलेशन होता है, तो चौदह दिन के पहले इसका लास्ट मेंस्ट्रुअल साइकिल हुआ होगा, तो ओव्यूलेशन चौदहवें दिन पे हुआ। तो हम लोग ये जो मैं दो सौ छाछठ दिन बोल रहा हूं वो मैं बिना चौदह दिन, ये वाला चौदह दिन मैंने नहीं गिना है, ये वाला, ये चौदह दिन मैंने नहीं गिना है। देखो ये चौदह दिन पे जो एग निकलने वाला है यही आगे जाके फर्टिलाइज होगा। ये जो एग निकला यही एग आगे जाके क्या होगा, फर्टिलाइज होगा स्पर्म के साथ। तो मैंने यहां से दिन गिना है, समझ रहे हो,
Yes sir.
Without without L N M P. ये वाला जो है ना, उसको मैं बोलूंगा without L N M P. इसका फुल फॉर्म है लास्ट नॉर्मल मेंस्ट्रुअल फेज, कि इसका लास्ट नॉर्मल मेंस्ट्रुअल फेज का बिना दिन गिने। ये L N M P stand for last normal menstrual phase, ठीक है। ये बिना गिने मैं दो सौ छियासठ दिन बोल रहा हूं, या इसको मैं दो सौ अस्सी दिन कब बोलूंगा, जब मैं एल एन एम पी गिन रहा हूं। ये चौदह दिन अगर मैं गिन रहा हूं कि उसका लास्ट पीरियड जो आया था उसके बाद का पूरा दिन कंसिडर कर लोगे तो ये चौदह दिन हो जाएंगे, तो वो दो सौ अस्सी दिन हो जाएंगे considering with L N M P. बोलो ये समझ में आया आपको?
Yes sir.
हाँ, तो ये जो थ्री एटी डेज रहता है, ये थ्री एटी डेज मतलब लगभग थर्टी एट वीक्स।
और प्रेगनेंसी को हम बोलते हैं कि 38 वीक्स प्लस टू या माइनस टू करते हैं हम। मतलब 38 वीक का प्रेगनेंसी होता है, हम लोग ऑन एन एवरेज बोलते हैं कि प्रेगनेंसी कितना 38 वीक्स का होता है। इसको हम प्लस टू या माइनस टू कर सकते हैं, मतलब दो हफ्ता पहले इसके या दो हफ्ते बाद डिलीवरी ऊपर नीचे हो सकती है। प्लस टू मतलब 36 से 40 वीक्स के रेंज में कभी भी डिलीवरी होती है, वो डिपेंड करता है बच्चे के ग्रोथ के ऊपर। तो यूजुअली 38 वीक्स के अराउंड में प्लस टू वीक्स या माइनस टू वीक्स हम कंसिडर करते हैं। ये समझा तुमको?
Yes, sir.
हम्म, अब इतना खाली याद रखो कि सबसे पहला ऑर्गन बच्चे में कौन सा बनता है? फर्स्ट मंथ, फर्स्ट मंथ सबसे पहले आपके टेक्स्टबुक बताती है कि हार्ट बनता है, नो डाउट, पर हार्ट बनने से पहले नर्वस सिस्टम बनेगा ना, क्योंकि हार्ट को हार्ट बीट होने के लिए जो सिग्नल चाहिए वो तो ब्रेन से ही आएगा।
हृदय। Yes, sir. Yes, sir.
एनसीईआरटी ने एक मिस्टेक की है, उसने हार्ट बोला है, बट फिर भी आपको राइट रखना है कि पहले नर्वस सिस्टम बनता है। तो सबसे पहला सिस्टम अगर कोई डेवलप होता है तो वो है नर्वस सिस्टम, मतलब आपका ब्रेन, स्पाइनल कॉर्ड, नर्व्स, ठीक है, हार्ट बनता है सबसे पहले हफ्ते। फिर सेकेंड मंथ क्या बनता है बेबी का? सेकेंड मंथ में बच्चे के हाथ और पैर बन जाते हैं, लिम्स बन जाते हैं और उंगलियां निकल जाती है हाथों से। उंगलियों को कहते हैं डिजिट्स और ये है लिम्स। तो सेकेंड मंथ में लिम्स बन गए, हाथ और पैर बन गए विथ डिजिट्स। डिजिट्स मतलब उंगलियां, पैरों की उंगलियां भी बन गई और हाथों की उंगलियां भी आ गई। ये दूसरे महीने होता है। तीसरे महीने क्या होता है, बच्चे के अंदर के जेनिटल ऑर्गन्स बन जाते हैं। जेनेट मतलब जेनिटल ऑर्गन्स जैसे कि लड़का है तो टेस्टिस बन जाएगा, लड़की है तो ओवरी बन जाएगा, समझ रहे हो, रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स बन जाते हैं, जेनिटल्स। गोनाड्स बन जाएंगे, gonads, testis and ovary gonads, ठीक है।
Yes, sir.
पांचवें महीने पे क्या होता है, पांचवें महीने में बच्चे के मूवमेंट होना स्टार्ट हो जाएंगे, बच्चा थोड़ा थोड़ा मूव करने लगेगा और उसके सर पे बाल आ जाएंगे, ठीक है। तो मैं यहां पे लिखूंगा हेयर ओवर हेड, हेड पे बाल आ जा रहे हैं एंड मूवमेंट।
ठीक है, मूवमेंट ऑफ बेबी, ठीक है, बच्चा अपना मुंह हिलाने लग रहा है, हाथ पैर हिलाने लग रहा है, मूवमेंट स्टार्ट हो गए। छठे महीने पे क्या होता है, उसके स्किन पे बाल आ जाते हैं। हालांकि वो बाल थोड़ी देर के लिए रहते हैं और फिर झड़ भी जाते हैं, पर कुछ टाइम के लिए वो हेयर्स आते हैं, हेयर ऑन स्किन। इस प्रक्रिया को कहते हैं लैन्यूगो। लैन्यूगो का मतलब होता है स्किन पे बाल आना। प्लस आईलिड्स बन चुकी है, आंखों की ये जो हमारी पलके है, पलके वो बन चुकी है, आईलिड्स, आईलिड्स बन चुकी है, और आई लैशेस भी आ चुकी है, मतलब आंखों के पलकों पे बाल आ चुके हैं हल्के हल्के, आई लैशेस छठे मंथ में। ठीक है, ये भी पता है तुम लोगों को आठवें महीने पे क्या होता है? आठवें महीने पे तुम लोगों को पता है टेस्टिस अगर बना है तो वो नीचे की तरफ जाता है, स्क्रोटम में चला जाता है, descend of testis
Yes sir.
है ना, इसे हम कहते हैं डिसेंड ऑफ टेस्टिस। अगर ये फेल हो गया तो बताइए उस कंडीशन को क्या कहते हैं? अगर टेस्टिस स्क्रोटम में नहीं जा पाया तो उस कंडीशन को क्या कहते हैं बताइए? क्रिप्टोर्किडिज्म। याद आया क्रिप्टोर्किडिज्म? सबसे बहुत पहले का Lecture है ये।
Yes sir.
ये कहते हैं क्रिप्टोर्किडिज्म। अगर टेस्टिस फेल हो गया, स्क्रोटम में नहीं जा पाया, एब्डोमेन में ही है, तो उस कंडीशन को क्रिप्टोर्किडिज्म कहते हैं। ये आठवें महीने पे, और नौवें महीने तक आते आते बच्चे के रेस्पिरेटरी सिस्टम डेवलप्ड होंगे अच्छे से। रेस्पिरेटरी सिस्टम, तो सबसे लास्ट सिस्टम कौन सा डेवलप होता है? रेस्पिरेटरी सिस्टम। अभी भी लंग काम नहीं कर रहा, मैं फिर भी बोल रहा हूँ लंग बन चुका, बाकी सारी चीजें बन गए, पर फिर भी लंग काम नहीं कर रहा, वो तो डिलीवरी के बाद ही काम करेगा, क्योंकि बच्चा अभी तक सांस ले नहीं रहा है।
Yes sir.
तो सबसे लास्ट सिस्टम डेवलप होने वाला होगा रेस्पिरेटरी सिस्टम। सबसे पहला सिस्टम डेवलप होने वाला होगा नर्वस सिस्टम। सबसे पहला ऑर्गन जो यहाँ पे बना है, एनसीईआरटी बता रहा है, दैट इज हार्ट। बोलो ये क्लियर हुआ आपका एवरीवन?
Yes sir.
और नाइन मंथ के बाद डिलीवरी होगा। डिलीवरी को हम पार्चुरेशन कहते हैं। तो नेक्स्ट Lecture में हम पढ़ेंगे डिलीवरी कैसे होती है, डिलीवरी के टाइम पे क्या चेंजेस आते हैं, मिल्क कैसे बनता है, मिल्क कैसे निकलता है, ये सारी चीजें के बारे में हम डिटेल में करेंगे नेक्स्ट Lecture में। तो आज हमने क्या पढ़ा?
सर सर एक क्वेश्चन है सर, ब्रेन का डेवलपमेंट क्या नर्वस सिस्टम के साथ होता है?
हाँ बोलिए। यस यस, ऑब्वियसली आपके नर्वस सिस्टम में क्या चीज आती है? तीन चीजें आती है, ब्रेन, स्पाइनल कॉर्ड और नर्व्स, यही तीन चीज तो आती है। तो यही तीन चीज सबसे पहले बनती है, बट एनसीईआरटी कहता है हार्ट पहले बनता है, जो कि गलत है। हार्ट बनने से पहले ये ऑर्गन्स पहले बनेंगे, क्योंकि आफ्टर ऑल हार्ट को कमांड तो इन्हीं से आ रहा है, ठीक है।
यस सर, सर क्योंकि मैंने इंटरनेट पे कुछ जगह पे पढ़ा था कि फिफ्थ से लेकर के सेवेंथ मंथ के बीच में ब्रेन का डेवलपमेंट बता रहे थे।
अ, फिफ्थ से लेके सिक्स, हाँ, कंप्लीट डेवलपमेंट जो होगा वो तो वही महीने होगा। बट एक चीज याद रखना कि जो सिग्नल आ रहा है हमारे हार्ट को, वो आफ्टर ऑल वो सिग्नल हमारे नर्वस सिस्टम से आ रहा है। तो अगर हमारा ब्रेन कंप्लीटली नहीं डेवलप हुआ रहेगा तो हार्ट बीट ही नहीं होगा। तो ये एक चीज आप हमेशा अपने दिमाग में याद रखना कि पहले नर्वस सिस्टम बनेगा, उसके बाद ही हार्ट बनेगा, ठीक है। ये चीज याद रखना, ये, ये कंफ्यूजन क्रिएट रहता है, ये, ये एक ब्लेंडर रहता है, ये एक ब्लेंड है एनसीईआरटी की। एक गलती एक छोटी सी मैं बोलूँगा कि उसने पहले हार्ट बोला है, हार्ट नहीं है, पहले नर्वस सिस्टम है।
Yes sir.
और तुम जो बोल रहे हो ब्रेन, नो डाउट ब्रेन बनेगा, ब्रेन अभी भी डेवलपिंग प्रोसेस में ही है। ऐसा मत समझना कि कंप्लीटली ब्रेन बन चुका है, डेवलपिंग प्रोसेस में ही है। आते आते सिक्स या सेवन मंथ तक उसका डेवलपमेंट कवर होता है। बट ब्रेन एक्चुअल में ब्रेन का डेवलपमेंट बर्थ के बाद भी होता है। छह साल तक ब्रेन डेवलप होते रहता है, न्यूरॉन्स रेप्लिकेट होते रहते हैं, छह साल तक ही हमारा ब्रेन ग्रो होता है, समझ रहे हो? मतलब neurons they can replicate up to only six years of age. छह साल के बाद न्यूरॉन्स रेप्लिकेट करना बंद कर देते हैं। तो ब्रेन का डेवलपमेंट भी छह साल तक होता है। तो तुम ऐसा मत समझना कि छह महीने तक ही ग्रो रहा है, नहीं, सिक्स इयर्स तक ब्रेन डेवलप होते हैं। Are you getting my point? तो ब्रेन यहाँ पे पूरा डेवलपमेंट, डेवलपिंग स्टेज में ही है ब्रेन, नो डाउट।
Yes sir.
अभी तक ब्रेन क्या है, ब्रेन में वही डेवलप हो रहा है कि कैसे सिग्नल भेजना है, धीरे धीरे ब्रेन डेवलप होते जा रहा है। ऐसा मत समझना कि पहले महीने में पूरा ब्रेन डेवलप हो चुका है, नहीं, ठीक है।
सर मैंने एक और चीज़ पढ़ी थी कोई तो जगह पे कि एट्थ मंथ पे प्रेगनेंसी को टर्मिनेट करना बहुत डेंजरस होता है क्योंकि अपेरेंटली एट्थ मंथ में ब्रेन का सबसे ज़्यादा डेवलपमेंट होता है वैसा कुछ। सो
मैं बताता हूँ इस चीज पे। एट्थ मंथ पे अगर, अ, ड-, डिलीवरी होती है, यही बात बोल रहे हो ना,
यस सर।
हाँ, एट्थ मंथ पे डिलीवरी होती है तो डिफिकल्टी क्या आती है कि बच्चे के अंदर है ना सरफेक्टेंट बराबर बना नहीं है। सरफेक्टेंट क्या होता है, एक एल्वियोलाई के अंदर होता है कि एल्वियोलाई के कोलैप्स होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। मैं आता हूँ इस चीज पे, देखो यहाँ पे बता देता हूँ आपको कि ये एल्वियोलाई है, ये एल्वियोलाई है। और एक चीज याद रखना कि ये एल्वियोलाई का वॉल देखो स्क्वैमस एपिथेलियम सेल से बना है, ठीक है, ये स्क्वैमस एपिथेलियम सेल है। जब हम ब्रीद आउट करते हैं तो हमारा सिर्फ कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकल रहा है कि वाटर भी बाहर निकलता है? सोच समझ के बताइए।
जब हम ब्रीद आउट करते हैं, सांस छोड़ते हैं, तो सिर्फ कार्बन डाइऑक्साइड निकल रहा है कि वाटर भी निकल रहा है? वाटर भी निकलता है वेपर की फॉर्म में। आप कांच के सामने जाके एक्सहेल करो तो थोड़ा सा कांच में कैसा वाफ जैसा आ जाता है, वो वाटर वेपर होता है, मतलब वाटर वेपर की लेयर होती है, तो एक वाटर की हल्की सी लेयर इधर बन जाती है, ये हल्की सी वाटर की लेयर इधर बन जाती है, ये देखिए ये वाटर की लेयर है।
Yes sir.
और अगर ये वाटर की लेयर यहाँ पे बनेगी ना तो एक प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगा कि ये एल्वियोलाई कोलैप्स हो जाएगा, ये एल्वियोलाई बंद हो जाएगा, और एल्वियोलाई अगर बंद हो गया तो बच्चा सांस नहीं ले पाएगा। तो ये वाटर की लेयर इधर बनती है और ये दो वाटर, ये एक वाटर मॉलिक्यूल है, ये दूसरा वाटर मॉलिक्यूल है, और अगर ये वाटर मॉलिक्यूल रहेंगे तो इनके बीच में बॉन्ड बनेगा। आपको पता है दो सिमिलर मॉलिक्यूल्स के बीच में अट्रैक्शन होता है, कोहेसिव फोर्स, कोहेजन कहते हैं, कोहेजन। तो ये तीसरा वाटर मॉलिक्यूल है, तो पहला दूसरे के बीच में, दूसरा तीसरे के बीच में, तो अगर ये सब लोग एक दूसरे को अट्रैक्ट करने लगेंगे, है ना, मान लो कि ये वाला वाटर इसको अट्रैक्ट कर रहा है, ये वाला इसको अट्रैक्ट कर रहा है, ये वाला इसको अट्रैक्ट कर रहा है, सब वाटर मॉलिक्यूल अगर एक दूसरे को अट्रैक्ट करने लगेंगे तो एल्वियोलाई कोलैप्स हो जाएगा कि नहीं, बताओ। इतना समझ में आ रहा है?
Yes sir.
तो तुम्हारे हिसाब से बताओ क्या होना चाहिए कि ये वाटर मॉलिक्यूल आपस में एक दूसरे को अट्रैक्ट करने चाहिए कि नहीं करने चाहिए?
Sir नहीं करना चाहिए।
तो उसके लिए क्या होता है, ये इनके बीच में केमिकल सिक्रेट करना पड़ता है। ये केमिकल एक टाइप का सर्फेक्टेंट है। सर्फेक्टेंट मतलब ये सरफेस टेंशन को ब्रेक करता है, क्योंकि अभी इन दो वाटर मॉलिक्यूल के बीच में सरफेस टेंशन क्रिएट हो रहा है। आपने फिजिक्स में पढ़ा होगा सरफेस टेंशन क्या होता है, दो वाटर मॉलिक्यूल के बीच में का अट्रैक्शन सरफेस पे। तो सरफेस टेंशन क्रिएट होने की वजह से क्या हो जाएगा कि एल्वियोलाई कोलैप्स हो जाएगा। तो हम नहीं चाहते कि सरफेस टेंशन क्रिएट हो, तो इसके लिए ये जो एल्वियोलाई की वॉल में जो सेल्स होती है ना, ये सेल्स एक केमिकल रिलीज करती है सर्फेक्टेंट, जो दो वाटर के बीच में अट्रैक्शन होने नहीं देती। और अगर दो वाटर मॉलिक्यूल के बीच में अट्रैक्शन नहीं होगी तो सीधी सी बात है एल्वियोलाई कोलैप्स नहीं होगा, और अगर एल्वियोलाई कोलैप्स नहीं होगा तो बच्चा अच्छे से सांस ले सकता है। और ये केमिकल बनना कब स्टार्ट होती है? प्रेगनेंसी के छठे और सातवें महीने पे बनना स्टार्ट होती है। प्रेगनेंसी के छठे और सातवें महीने पे बनना स्टार्ट होती है। और अगर ये केमिकल मान लो कि जो प्री मैच्योर डिलीवरी होती है, मतलब जो बच्चे का जन्म सातवें महीने पे या आठवें महीने पे हो चुका है, तो उनके केस में ये सर्फेक्टेंट सफिशिएंट नहीं बना है, ज्यादा नहीं बन पाया, तो उनके केस में उनको ब्रीदिंग की डिफिकल्टी होती है। तो उनके केस में हमको आर्टिफिशियल सर्फेक्टेंट उसके बॉडी में इंजेक्ट करना होता है और उसको वेंटिलेशन पे रखना होता है। क्यों? क्योंकि उसका जन्म आठवें या सातवें महीने पे ही हो गया है और उसके अंदर सर्फेक्टेंट सफिशिएंट नहीं बन पाया, जिसकी वजह से उसके एल्वियोलाई के कोलैप्स होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। और उस कंडीशन को हम कहते हैं infant respiratory distress syndrome. Full form में लिख दे रहा हूं, इन्फेंट मतलब बच्चा, इन्फेंट रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस सिंड्रोम।
समझ में आया ये चीज आपको कि क्यों प्री मैच्योर डिलीवरी में प्रॉब्लम होता है? अगर बच्चा सातवें आठवें महीने में पैदा होता है तो उसके अंदर ये सर्फेक्टेंट वाला केमिकल सफिशिएंट नहीं बना होता है, जिसके वजह से दो वाटर मॉलिक्यूल के बीच में का अट्रैक्शन बढ़ेगा कि कम होगा? बढ़ेगा, क्योंकि सर्फेक्टेंट जो होता है वो एक्चुअली ये दोनों के बीच के अट्रैक्शन को तोड़ते रहता है ताकि एल्वियोलाई कोलैप्स ना हो। ये चीज क्लियर हुआ क्या बताइए? टेल मी यस और नो। अगर नहीं क्लियर हुआ है तो फिर से मैं रिपीट करूंगा।
सर क्लियर हो गया।
क्लियर हो गया पक्का सबका?
Yes, sir.
ओके, तो आज के लिए इतना ही।